प्यारे बच्चों, Class 12th English Elective 16/11/2023 को Weekly Test आपका हुआ था, इसका आप लोग आंसर मिला सकते हैं। ये आंसर JCERT द्वारा जारी किया गया है और उसी आंसर को मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। सबसे पहले आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पहला है, इसको हम हिंदी में ही बताते हैं, आप इंग्लिश में इसको उतार लीजिएगा। पहला क्वेश्चन है, the wild swans at cool कविता के कवि कौन है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा डब्ल्यू बी येट्स। दूसरा है, कोलाहलपूर्ण का क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ हो जाएगा, इसका जो आंसर है नॉइस, मतलब शोरगुल वाला। तीसरा क्वेश्चन है, कवि ने कवि ने हंसों को प्राणी बताया है, तो किस लिए? तो यहाँ पर जो पहला है एक शानदार, दूसरा बी नंबर जो है रहस्यमय, सी नंबर जो है सुंदर और ऑल ऑफ the above है मतलब उपरोक्त सभी। तो तीसरा का आपका डी हो जाएगा उपरोक्त सभी। चौथा नंबर क्वेश्चन कहता है, एक दिन कवि जागता है और हंसों को पाता है, तो क्या करते? तो झील में तैरना, उड़ गए हैं। सी है आपका पुरुषों की आंखों को प्रसन्न करना और डी है मृत पड़े हैं। तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा उड़ गए हैं, मतलब एक दिन कवि जब जागता है तो पाता है कि हंस उड़ गए हैं। पांचवा नंबर क्वेश्चन जो है, पांचवा नंबर क्वेश्चन आपका कहता है, निबंध में डी एच लॉरेंस के महत्व के बारे में बात करते हैं एक साहित्यिक विद्या के रूप में। तो क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा एक उपन्यास, बी है आपका कविता, सी है आपका सोनेट और डी है आपका नाटक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपन्यास, ए ऑप्शन हो जाएगा। छठा है आपका, लॉरेंस के अनुसार पार्सन वैज्ञानिक दार्शनिक आदि से बेहतर है, तो किससे? तो यहाँ हो जाएगा डॉक्टर, शिक्षक, कवि या फिर उपन्यासकार। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपन्यासकार। सातवां नंबर जो क्वेश्चन है वो कह रहा है, एक पादरी स्वर्ग और उसके बाद के जीवन के बारे में बात करता है, तो क्या हो जाएगा? आत्माएं, बी हो जाएगा देवता, सी है देवदूत और डी है आपका राक्षस। तो इसका आंसर हो जाएगा आत्माएं। आठवां नंबर क्वेश्चन है, एक दार्शनिक किस बारे में बात करता है? तो ए हो जाएगा अनंत, बी आत्माएं, सी स्वर्ग और डी हो जाएगा मृत्यु के बाद का जीवन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा अनंत। नौवां नंबर क्वेश्चन है, कल कहानी में अंधा कौन था? तो इसका पहला है ऑप्शन कैप्टन हैगबर्न, बी है आपका जोसिया कार्विल, सी है आपका मिस बेसी कार्विल और डी है आपका हैरी हैगबर्ड। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा बी जोसिया कार्विल। दसवां नंबर क्वेश्चन है, कैस्टन हेल्बर्ड क्या थे? तो क्या थे? तो इसका ए ऑप्शन है कास्टिंग स्कीपर, बी है आपका शिक्षक, डी है आपका डॉक्टर और डी है आपका एडवोकेट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए कास्टिंग स्कीपर। अब आपका ग्यारह नंबर क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन कह रहा है कैप्टन हैगबर्ड को कोलब्रुक में क्या लाया गया? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा कैप्टन हैगबर्ड ने कोलचेस्टर में अपनी सारी संपत्ति बेच दी और अपने खोए हुए बेटे की तलाश के लिए कोलब्रुक आ गए। बारह नंबर जो क्वेश्चन है, बारह नंबर क्वेश्चन कहता है the wild swans of Coole में हंस क्या दर्शाते हैं? तो इसका आंसर है वाइल्ड स्वांस एट कूल में हंस यौवन और सौंदर्य की व्यवहार्यता का प्रतिनिधित्व करते हैं क्योंकि जीवन और प्रेम अभी भी उन पर मौजूद है। तेरह नंबर जो क्वेश्चन है वो कह रहा है कवि हंसों के संबंध में क्या भावनाएं प्रस्तुत करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा डब्ल्यू बी येट्सन ने हंसों को सबसे महत्वपूर्ण प्रतीकों के रूप में प्रस्तुत किया। वे सुंदरता और ऊर्जा के प्रतीक हैं जो अंततः पौराणिक और दिव्य प्राणी बन जाते हैं जिनके जीवन में समय का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। उन्हें सांसारिक कष्ट और थकान का अनुभव नहीं होता है। वे सृष्टि के आदर्श अवतार हैं। चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है वाइट द नॉर्वेल मैटर्स कहानी का लेखक जीवित और मृत व्यक्तियों के बीच कैसे अंतर करता है? तो इसका आंसर है उपन्यास में लेखक हमें बताते हैं कि एक जीवित आदमी कब क्या करता है और कब एक आदमी जीते जी मुर्दा बन जाता है। उदाहरण के लिए यह हमें बताता है कि कैसे एक जिंदा आदमी एक महिला से प्यार करता है और कैसे एक मरा हुआ आदमी उससे प्रेमालाप करता है, कैसे एक जिंदा आदमी अपना खाना खाता है और कैसे एक मरा हुआ आदमी उसे खाता है।
और कैसे एक जिंदा आदमी अपने दुश्मन को गोली मारता है और कैसे जीवन में मरा हुआ आदमी मनुष्यों पर निर्दयतापूर्वक बम फेंकता बम फेंकता है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, लेखक डी एच लॉरेंस के अनुसार उपन्यासों का क्या महत्व है? तो इसका आंसर है, लेखक के अनुसार उपन्यास जीवन की एक खिड़की है, लेकिन कोई भी उपन्यास या कभी किताब तब महत्वपूर्ण होती है जब उसे इंसान पढ़ता है। उनका दावा है कि उपन उनका दावा है कि उपन्यास किसी भी अन्य किताब की तुलना में अधिक प्रभावशाली होते हैं। वह दस आज्ञाओं को उपन्यासों से कम महत्वपूर्ण मानते हैं क्योंकि वे जीवित प्राणी के केवल एक हिस्से को आकर्षित करते हैं। यहाँ तक कि वह बाइबिल को भी महान उपन्यास कहते हैं। लेखक के अनुसार एक उपन्यास विभिन्न पात्रों के साथ एक प्रेरक कहानी प्रदान करने में सक्षम है जो उपन्यास को और अधिक गतिशील बनाता है। अब यहाँ आपका लास्ट क्वेश्चन है सोलह नंबर, तो सोलह नंबर को भी देख लिया जाए। कल कहानी नाटकीय व्यंग से भरपूर है, व्याख्या करें। तो इसका आंसर है आपका, कल कहानी नाटकीय व्यंग से भरपूर है। कैप्टन हैगबर्ड अपने लंबे समय से खोए हुए बेटे हैरी हैगबर्ड का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। वह अखबार में उनके लिए विज्ञापन देता है, लेकिन सब व्यर्थ। वह अपनी खातिर खुद को भूखा रखता है और वापस लौटने पर अपने जीवन को आरामदायक बनाने के लिए चीज़ें खरीदता है। बेटा उससे नफरत करता है और उसका उससे कोई लेना देना नहीं है। वह अपने अत्याचारी पिता द्वारा उत्पीड़ित और गुलाम बनना नहीं चाहता। हैगबर्ड अपने बेटे की वापसी को लेकर जुनूनी है और उसका मानना है कि वह कल वापस आएगा, जो कभी नहीं आता। इस प्रकार कहानी विडंबनापूर्ण घटनाओं से परिपूर्ण है। कहानी में जो होता है वह पात्रों की अपेक्षा के ठीक विपरीत है। तो यहाँ आप देख सकते हैं सोलह क्वेश्चन है आपका ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इंग्लिश इलेक्टिव के बच्चों को यह वीडियो जरूर शेयर कर दे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो साथ, तब तक आज्ञा दीजिए। जय हिंद, जय भारत।